दोस्तों, क्लास 7 तुमारा स्टेट बोर्ड, मैथेमाटिक्स, चाप्टर नुम्बर 3, HCF और LCM उसमें अभी नेक्स्ट जो पॉइंट है, वो है डिविजन मेत्ट टू फाइन HCF तो यह पॉइंट शुरू करने से पहले आप सभी कौन रध है कि चैनल को सब्स्राइब करें, लाइक शेयर करें और बेल आकन प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले वीडियो के निटिफिकेशन मिल जाएं आप देखिए, डिविजन मेत्ट टू फाइन HCF डिविजन मेत्ट क्यों यूज़ करना है, यह पहले हमें समझना है फिर उसके बाद हम कैसे यूज़ करना है वो देखेंगे अब अगर 2021 यह नमबर लें और 2867 अगर यह दो नमबर हम लें तो इनके प्राइम फेक्टर्स आते हैं 47 into 43 और इसके आते हैं 47 into 61 अब इनका जो HC अपाता है 47, हैस्ट कॉमन फेक्टर और देखें 43 से इसको डियाइड होता है minimum और इसको होता है 47 से तो जब हमें प्राइम फेक्टर्स फाइंड करना है तब 2021 के प्राइम फेक्टर्स फाइंड करते समय तो से डिएड करिए, फिर 3 से करिए फिर 5 से डिएड करिए और इसे चेक करिए कि डिएड होता है तो नहीं होगा जब तक 43 नहीं आयगा तब 43 तक जो prime numbers हैं उन से हमें دिएड करके चेक करना पड़ेगा तो ये बहुत lengthy procedure होगी तो इसलिए हमें division method से HCF जो है वो find करना है तो अब हम पहले एक आसान सा example लेते हैं कि कैसे division method से HCF find करना है अब देखिए अगर 25 और 40 का हमें HCF find करना हो 2.HCF of 25 and 40 using division method तो हमें क्या करना है देखिए 25 smaller है 40 से 40 को greater number को 25 smaller number से divide करना है अब 25 और 25 25 to 50 जादा होता है इनका subtraction करिए तो remainder 15 आएगा अब जो remainder आएगा उससे हमें जो पहले divisor था उससे divide करना है 25 यह procedure है division method की HCM find करने के लिए हमें direct HCM मिलता है तो देखिए 15 से 25 को divide करना है 15 to 30 जादा होगा 15 और 15 subtraction करो 25 माइनस 15 15 तो यहाँ पर आता है 10 फिर 10 से 15 को subtract करो पहले जो divisor था उसको divide करो 10 1 to 10 फिर subtraction करिए तो यहाँ पर remainder आएगा 5 जब तक हमें 0 नहीं मिलता remainder तब तक divide करना है अब 5 से 10 को divide करना है तो यहाँ पर लिखना है 10 5 to the 10 फिर subtraction करिए यहाँ पर होगा 0 remainder जब 0 आजाए तब जो divisor था जिससे हमने divide किया है वो होगा HCF तो 25 और 40 का HCF 5 होगा HCF of 25 and 40 is 5 Practice set 12 उसमें question number 2 है देखिए find HCF by division method and reduce to the simplest form अब यहाँ पर एक fraction दिया गया है इन दो numbers का हमें HCF find करना है और उसी HCF से दोनों को divide करके simplest form हमें find करना है तो अब हमें क्या करना है इन दोनों में से जो smallest number है 275 उससे हमें जो greater है 525 उससे divide करना है तो 275 से 525 को कैसे divide करना है देखिए 275 का तो table हमें लग नहीं है तो यहां का एक digit लेना है 2 और यहां का एक 2 से 5 को divide करो तो 2 तूज़ा 4 2 तूज़ा 4 तूज़ा 4 तूज़ा 6 तूज़ा 6 greater हता है तो 2 से divide हो सकता है तो 275 को 2 से multiply करिए तूज़ा 525 से greater आ गया तो 2 से divide नहीं होगा अब 1 से होगा 275 वनज़ा 275 फिर subtraction करिए अब अगर समझो यहां पर 2 से 5 को हमने divide कर लिया तो 1 डिज़ा से 1 डिज़ा अब 1 डिज़ा अगर समझो greater है और यह smaller है तो यह आंके 2 डिज़ा लेने है और यहां का 1 डिज़ा से उसे divide करना है और फिर चेक करना है कि कोई से number से divide होता है फिर multiply करके देखो अगर उसे ने हो रहे तो उसे smaller number से divide करो अब यहां फिर 5 माइनस 5 0 5 का एक यहां पर बरो लो 12 माइनस 7 यहां पर आएगा 5 यहां पर रहेगा 4 4 माइनस 2 250 आएगा अब 250 से 275 को divide करो 250 वनजा 250 फिर subtraction करो यहां पर 5 7 माइनस 5 2 आएगा 2 माइनस 2 0 25 से 250 को divide करो तो 25 टेंस आ 250 remainder आगया 0 जहां पर remainder 0 आता है वहां का diviser 25 HCF होगा तो हमें मिलेगा HCF 25 अब जब हमें simplest form point करना है 275 divided by 525 का तो दोनों नमबर को हमें 25 से divide करना है 25 से divide करने के बाद देखे 275 को अगर 25 से हमने divide कर लिया 25 अगर हमें 25 से divide करेंगे 25 टूजा 50 52 माइनस 2 25 55 50 25 अगर 25 तो 11 बैट 21 यह सिब्लेस्ट फ़र्म आएगा अब आगे के जो नेक्स्ट दो कॉस्टेंस हैं उन्हें आप इजिली स्वाल कर सकते हैं तो ठीक है दोस्ता अभी देखे 76 अपर 133 यह नेक्स्ट कॉश्टन है सेकेंड कॉश्टन प्रक्टिसे ट्वेल का सेकेंड कॉश्टन उसमें सेकेंड कॉश्टन तो यह एक एक अग्जाम्पल यहां पर लेंगे 233 को सेवन्टी सिक्से डिएड करो अब सेवन यहां पर 13 सेवन टूजा 14 ग्रेटर होता है तो वन से डिएड होगा सेवन्टी सिक्स वण जा सेवन्टी सिक्स अब यहां का एक बारो 13-6 यहां पर 7 होगा 12 12-7 5 57 से फिर 76 को डिएड करना है फिप्टी सेवन फाइव यहां पर है 7 5 वन जा भाई 1 से डिएड होगा तो 57 वन जा पर 57 सब्रेक्शन करिए तो यहां पर 16-7 9 यहां पर 6-5 1 19 से आगे पहले का जो डिएड जरता उसे डिएड करो 19-3 जा 57 तो यहां पर 19 होगा HCM और 76 डिएड भाई 133 को अगर हम 19 से डिएड करें तो 19 फोर्जा 76 और 19 7 जा 133 तो यह सिंप्लेस्ट फॉर्म होगा नेक्स्ट पॉइंट है LCM लिस्ट कॉमन मल्टिपल अब LCM क्या होता है दीखे लिस्ट मतलब सब से कम कॉमन मतलब कॉमन मतलब सभी में और मल्टिपल मतलब टेबल में आने वाला नंबर अब हम यहां पर दो नंबर्स लेते हैं करना है तो इन दोनों का लिस्ट कॉमन मल्टिपल मतलब सब से कम कॉमन मतलब दोनों का सेम और मल्टिपल इनका मल्टिपल इनके टेबल में आने वाला सब से smallest number, अब 20 के table में देखे, 21, 20 22, 40, 23, 60 24, 80 25, 100 26, 120, अगर हम ऐसे number लिखते जाएं तो इसमें infinity तक number आते हैं अब 15 के table में देखे, 15 15, 15, 20, 30 45, 60, 75 90, 105 120, ये 15 के table में आने वाले numbers हैं, अब इन में सबसे smallest कौन सा number है देखे, सबसे smallest जो common है दोनों में, 20, 20 ने आता, 40, 40, 60 यहां पर है, यहां पर 60 है तो 60 जो हुआ इन दोनों का list common multiple, 20, 30, 60 45, sorry, 15 15, 40 60, तो यह 60 जो है, इन दोनों का LCM तो यहां पर हम लिख सकते हैं, LCM of 20 and 15 is 60 दोनों के table में आने वाले सबसे smallest number यह होगा, least common multiple 60 अब अगर number greater है मतलब बड़े हैं जिनका table हमें नहीं आता suppose 2 digit या 3 digit या 4 digit number हैं, तब हमें कैसे करना है, उसके लिए हम prime factorization method जो है, वो use करेंगे तो इनी दो numbers का हम prime factorization method से LCM जो है, वो find करेंगे, देखे, 20 और 15 के हमें prime factors पहले find करना है तो 2 से divide होने के बाद 10 2 से divide होने के बाद 5, 5 वन्जा 5, 15 को 3, 5 जा 15, फिर 5 वन्जा 5, अब 20 के जो factors है, 2, 2 5, तो हमें यहाँ लिखना है 20 is equal to 2 into 2 into 5, 15 is equal to लिखना है 3 into 5 अब हमें find करना है least common multiple LCM तो कैसे करना है, देखे, इस method को तोड़ा ध्यान से आप सुनिए कि दोनों में सबसे पहले हमें common जो number है, वोने डोनना है देखे, 5 और common को यहाँ पे लिखो जब एक बार पूरे common हमने लिख लिए है उनको underline करें, जिनको हमने लिखा है, इनके बदले में यह कहाँ पे और भी number हो सकते हैं उनके बदले में हम यहाँ पे number लिख सकते हैं अब यह दो common हो गए, इसके बाद जो common नहीं है, पूमन होने के बाद जो common नहीं है, उनको हमने यहाँ पे multiply करना है, तो यहाँ पे टू, underline करें यहां पर लिखे, 2 को लिखे, multiply, यहां पर करिए, 3 को अंडर लाइन करिए, फिर यहां पर 3 को 3 से multiply करिए, फिर देखे और तो सब हो गए, तब हमें इनका multiplication करना है, तो multiply करिए, 5 तूज़ा 10, 10 तूज़ा 20, 23 तूज़ा 60, तो 60 जो है, 20 और 15 का, ELCM least common multiple,